नमस्कार आप देख रहे हैं डिजियाना नियूज और मैं हूँ आपके साथ रोशनी शर्मा पित्रपक्ष दस सितंबर से शुरू हो चुका है हर साल भादरपद मास की पूर्णीमा तिथी से पूर्णीमा तिथी का श्राद 10 सितंबर से किया 10 सितंबर को किया गया इन दिनों में क्या कुछ विशेश देखा जाता है किस तरह से पूजा पाट किया जाता है किस तरह से पित्रशांती की जाती है इसी पूरे विशेश परचारचा के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है हमारे समभाद दता प्रविंट साबन जी और उनके साथ इस वक्त मौजूद अचारे पंडित राम चंद्र शर्मा वैदिक जी प्रविंट जी क्या कुछ विशेश देखा जाता है इन दिनों में जी देखें बिल्कुल श्राद्ध प्रक्ष प्रारम हो चुके हैं आज तीसरा है तीसरा श्राद्ध है यह सोला श्राद्ध हमारे जो संसकार है उनमें से एक है सोला श्राद्ध और जिस तरीके से हमारे पुर्खें हैं पुर्वज हैं जो हमारे अपने हैं जो इस दुनिया क विदा कर चुके हैं उनको याद करने का उनके प्रतितरपन करने का यह आफसर है किस तरह की पूजा पाठ की जाती है क्यों सर्वपित्र अमाउश्या महत्वपूर्ण है और श्राद क्यों किया जाना चाहिए इन सब पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है आचार सुभ्सव है शुप पक्षे का हिं भाद्र शुक्ल पूर्णिमा से आश्विंक्रश्ण अमावस्या तक है along इस cold श्राद्धों की विवस्ता धर्म शास्थ्रों में की गई है कि महिन आश्विंक्रश्ण प्रति बिद्न से लगाकर सर्व पित्री अमावस्या तक के जो पंद्रह दिन होते हैं वो पित्रि पक्ष के नाम से जाने जाते हैं धर्मशास्त्रों की एसी माननिता है कि इन सोलह दिनों में पित्रिगन पित्रि लोग से मनुष्य लोग में आते हैं और यहां देखते हैं कि हमारे जो परिजन है वो हमारे निमित श्राध्य कर्म कर रह अथवा नहीं एसा वह 16 दिनों तक देखते हैं यह पूर्ण मां से लगाकर अमावस्या के सायंकाल तक जो अपने पित्रों के निमित अपने दिवंगत पूर्वजों के निमित श्राध्यकर्म करते हैं तरपन करते हैं दान पुन्य करते हैं उन्हें वे आशिरवाद दे कर ज नहीं करते हैं उन्हें वे जो है श्राब दे कर जाते हैं अताह देव पित्रकार्या अभ्यान प्रमधित अर्व्तव्यां धर्मशास्त्रों की माननेता है कि जो देवकार्य होता है जो पित्रकार्य होता है उससे जो है देवकार्य से भी पित्रकार्य बड़ा माना जाता है इसलिए श्राद्ध कर्म जो है अपने दिवंगत पूर्व्यों के निमित उनकी जो निर्धारित तिथी है उस पर अवश्य करना चाहिए पंडी जी लेकिन ये देखते हैं कि तिथी याद नहीं रहती है अपने पित्रों की कई परिवार ऐसे रहते हैं या किसी का आकस्मिक निदन हो दुरगटना में निदन हो महामारी में निदन हो उस तरह के क्या कुछ उलेक है हमारे शास्त्रों में बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया है धर्म शास्त्रों में इस बात की विवस्था की गई है हमारे यां कुछ महत्वपूर्ण तिथिया होती है जैसे पंचमी तिथी इसमें भरनी श्राद्ध कहा जाता है पंचमी तिथी पर उन लोगों का श्राद्ध होता है जो होरा नाँमी तृषी का बड़ा महत् े है जो सोभग्य्वति इस्त्रियों जो दिवन्गत हो जाती है जिनका देहनत हो जाता है जिनका स्वर्गवास हो जता है यदि उनके परिजण को यह तिति यात नहीं है तो वो नाँमी तिथिaciों के निमित श्राद्धकार्म कर सकते हैं वहीएक महत्वपूर टिथी है द्वादशी तिथी देखिए सन्यासी लोग यती लोग गुरु लोग इनका इज देहांत हो जाता है स्वरगवास हो जाता है देव लोग गर्मन हो जाता है तो ऐसे सन्यासियों की जिनकी तिथी हमें ग्यात नहीं है उनके निमित जो है श्राद्ध पक्षमें द्वादशी तिथी को श्राद्ध कर्म करने का विधान हमें प्राप्त होता है वहीं जो हमारे सैनिक जो है दिवंगत हो गए है जिनकी अकाल मृत्य हो गई है जो व्यक्ति जहर खाके मर गया हो किसी की accidental देठो गई हो या कसमा क्या सर्प ने उसे डस लिया हो तो इस जो शस्त्रागात व्यक्ती है। उनके निमित जो हे चतुर जसीति की निरधारित की गई है। उनके लिए चतुर जसीति को स्ष्ट 125 जो हे करना चाहिए भी पित्र पक्ष में एक महत तुपूंत ट Eagles पित्र विसरजनी अमावस्या, यह अमावस्या जो होसे, सर्वपित्र अमावस्या के नाम जानी जाती है, इस जिन पित्रों का विसरजन होता है, इस जिन पित्र लोग, बनुश्य लोग से पुनाह जो है, पित्र लोग में जाते हैं, तो ग्यात अग्यात पित्रों के निमित जिने आपके परिजन जो दिवंगत परिजन हो गए हैं उनकी किथी आपको ग्यात नहीं हैं तो ऐसे सभी दिवंगतों के निमित जो है श्राध कर्म आप अपरान काल से लेके सायंकाल तक कर सकते हैं जो ऐसे दिवंगतों के प्रती जो है श्राध कर्म करते हैं पूरवज लो यदि आशुनवाद देता है तो वह एक मात पित्रगण है पंडित जी हम देखते हैं कि जानकारी तो बहुत से लोगों को है लेकिन पूजन कैसे करना है तरपन कैसे करना है क्या विदी विदान है इसकी जानकारी के अभाव में कई बार जो जिस विदी के साथ पूजन होना चाहिए पित्रों को जिस तरीके से पूजा जाना चाहिए वो नहीं हो पाता देखिए पित्रिगंड 16 दिनों तक आशा लेकर पित्रि लोग से मनुश्य लोग में आते हैं ऐसी आशा करते हैं कि हमारे परिजन हमारे निमित कुछ करेंगे यदि आपकी कुछ भी करने की जली जो है अंगुठे के माध्यम से ये पित्रों के निमित जो है जलान जली आप दे सकते हैं देव पित्र और रिशियों के निमित वहीं यदि आप कुछ नहीं कर सकते तो गाय कुट्ता अभ्यागात चीटी इनको जो है भोजन दे सकते हैं एक ब्रामन को भोजन करा सकते है किसी भी जो उनकी निर्धारित्नी है अथवा सर्वपित्री अमामस्यापत ये भी यदि आप नहीं करते तो सोलह दिनों तक जो है ओम नमों भगवते वाशुदेवायो ओम नमों भगवते वासुदेवायो इस महामंत्र का जब कर सकते ये इद्वाधशाक्षर मंत्र है क् ये 16 दिनों के जो देवता होते हैं भगवान विष्णु जो है इन 16 दिनों के देवता होते हैं विष्णु भगवान प्रजा के पालक हैं प्रजा की रक्षा करने वाले हैं और ये जो 16 महत्वपूर्ण दिन हत्म होते हैं ये भगवान विष्णु को जो है समर्पित होते हैं आप विश्णु सहस्तर नाम का पाड़ कर सकते हैं आप गीता के अठारा अध्याय में से एक अध्याय का पाड़ कर सकते हैं गरीबों को जो है आप दान पुंड गरीबों को दान पुंड कर सकते हैं उनके निमित तो अन्दान करें वस्तर नाम करें तो ये छोटे छोटे पर को प्रियाब की मालुम करो सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कि कई बार मंगलनाथ में वाग्मारागार कॢई और हमारे देश में से स्थाने जहाँ पर उन स्थानों का अधिक महत्व करने की विवस्था की गई है जैसे उज्जेईन में सिध्धवट पर वहाँ पे पित्र दोश का भी निवारण होता है, काल सर्प दोश का भी निवारण होता है, मात्र दोश का भी निवारण होता है, ग्रहन दोश का भी निवारण होता है, तो आजकल जो जन्म पत्रिकाय में इस प्रकार के दोश यदि दिर्वित हों तो उनका निवारन तीर्थ स्थानों पर होता है यसे मैंने बताया सिद्धवड पर होता है नासिक में होता है कुछ लोग अपने पित्रों का विसर्जन जो है पित्र विसर्जन जो है वो गया में करते हैं किन्तु गया में पित्र विसर्जन करने के बाद भी जो है श्राद्ध कर्म अवश्यक ना चाहिए क्यों कि यह नित्यनेमितिक कर्म है गया श्राद्ध करने के बाद ब्रह्म कपाली के अंदर भी जो है श्राद्ध करने का विधान धर्म शास्त्रों में प्राप्त होता है आप ब्रह्म कपाली करने के बाद यदि आप जो है श्र जाने जाते हैं तिर्थ स्तानों का इसमें बड़ा महत्व है जो काग है उसका भी बड़ा महत्व है 16 श्राद्दों के दुरान काग को किस तरीके से और उन्हें उन्हें ही क्यों हमें जो है वो भोजन कराना देखिए बहुत अच्छा प्रशने आपका स्टौलाव श्राद्द के अंदर एक तो कुट्टा, कववा, चीटी मकोडी, अभ्यागा त्यन्हें आती थी और ब्राह्मण यह पाँच लोगष बड़ा महत्व माना गया है ये जो कुटा होता है ये और जो कववा होता है ये जो है पित्रों के प्रतीक स्वरूप माने गए हैं यदि आपके घर के अंदर श्राध करम हो और कुटा भोजन गरहन कर ले और कववा भोजन कर ले तो ऐसा माना जाता है कि हमारे पित्र गर्ण जो है हमारे यहां जो है श् सन्दता होती है इसलिए कुट और कवा किन्तो आज के युग के अंदर न कुट्ता मिलता है न कवा मिलता है बड़े-बड़े 8 लिकाए बन गई है बड़े-बड़े महल निर्मित हो गए है तो ऐसी चकाच उन consumption के अंदर न तो कुट्ता दिखाई देता हैं किंतो धर्म शास् कुट्टा जो है वो यम्राज का प्रतीक माना जाता है कव्वा भी यम्राज का प्रतीक माना जाता है तो इसलिए गाय कुट्टा कव्वा ब्राम्हान चिटी मकोडी और अभ्यागात ये पंच बलियां जो है श्राद्ध पक्षमें देने का विदाने पांच इस्थानों पर बहुझन दका जाता है पहला गहत दिया जाता है फिर फिर गॉड्टे को दिया जाता है त dalा जाता है यह पंछądha लीज जो है इसका महत्व है और यह भृत महत्त है अर्युम्ट को वाजब कि से हवा की इसे कि घर में धूर्ब दहेते हैं उसकी गति से जो है उन्हें प्राफ्त होता है यह कभी विवाद ये यह कहते हैं हम ने पहले सुना है हम भी उसका पालन करते आ रहे हैं कि श्राद्ध पक्ष के दोरान कोई खरीदी नहीं करना को शुप कारे नहीं करना ये नहीं अब इसको लेकर एक नए बयान आने लग गया कर्म गुरुओं के कि इस दोरान खरीदी करने के लिए कहीं कोई शास्त्रों में रोक नहीं लिखी गई आप क्या कि देखिए मैंने आप से कहा कि देव पित्रकार या अभ्यान प्रमधित अभ्यांग ये वेदों का वाक्य है पित्रकार देवकार से भी बढ़कर होता है तो पित्र पक्ष में जहां पित्रों की क्रपा प्राप्त होती है महीं देवताओं की भी क्रपा प्राप्त होती है ये देवताओं के साथ पित्र पक्ष में पित्रों की क्रपा प्राप्त होती है इसलिए कहीं भी इस बात का निशेद नहीं किया गया है कि पित्र पक्ष में ख खरीदारी का कहीं कोई बिशेद रही है खरीदी करना चाहिए जैसे अमावस्या तिती है तो अमावस्या का तो दीपावली होती है देखिए महालक्षमी की पूजा होती है जब हम अमावस्या के दिन महालक्षमी की पूजा करते हैं तो खरीदारी क्यों नहीं कर सकते हैं माव नो से नभी प्रांड़ानी काुछ प्रप्र श्राद्ध के दौरा दान को एक हमारे धर्म शास्त्र में कि दान जो करता है उसका कॉसे लाब बढ़ा होता है तब अगर हम देखतें सोला स्राद्ध में किस तरह का महत्व है दान का और किस सामर्थ के साथ हो सकता तुन्हाय जोोतन जाए कोई जुपड़ी में रहने वाला उस के लिए क्या है। श्राद्धे का मतलब होता है जो श्रद्धा से किया जाए अंतर आत्मा से जो आजाए वह श्राध्य कर्म है इसलिए अपनी जो हैसियत है अपनी जो अपने जो अपनी हैसियत के अनुसार आप दान पुर्ण कर सकते हैं कोई वस्त्र जो है गरीब को दे सकते हैं चाता किसी को दे सकते हैं कोई बहुत ज्यादा गरीब है तो आप पुराने जूतों का दान कर सकते हैं कुछ नी तो गाय को चारा हिला सकते हैं को अभी अभ्यागत है उसको भोजन खिला सकते हैं यह चोटे-चोटी चीजों के माध्यम से जो है पित्रगनों की तरप्ति होती है इसलिए शराध्य के दिनों में दान और पुंड्य का भी महत्व है इसे में क्या महसूस करते हैं कि और दीखते हैं कि और व्रद्धिreno गई तक जे दिनों दिन घर्म का प्रचार प्रशार बढाता जा ये कर्म भी जो है इसका महत्वाज इतना बढ़ गया है कि विदेशों में भी जो है श्राइट 16 श्राथ में तरपण जो है ब्रह्मनों को उनके माध्यम से कराया जा रहा है। है तमाम स्थानों पर विध्यादाम में भी जो है सामोई तरпन कर्म जो है करा полов में अधाग में भाग Tan चकाचोंद का यूग है भागम्भाग का यूग है उस भाग में भी लोक जो है प्रकृती ses डर रहे हैं अभी हमने देखी दो वर्षों में आपदाओं का जो है कुरूर है उसका रहस्य हमने जो देखा तो इन चीजों से लोगों में भैव्याप्त है और इस भै के कारण भी जो लोग है इस श्राद्ध पक्ष के अंदर अपने पूर्वजों को याद कर रहे हैं निश्चित ही ये वगवान शीव की पूजा अर्चना कर रही है श्राद्ध पक्ष में हजारों लोग जो है अपने पूर्णयों के निमित तरपन कर रहे हैं दान कर रहे हैं गऊशालाओं के अंदर जो है धान-पुन करने वालों की भीर लगी है तो इस प्रकार इस कर्म के प्रती धर्म के प्रती रुजान जो है लोगों में बड़ा है विशेसकर यूगों के अंदर भी जो है धर्म के प्रती हमारे जो है रुजान बड़ा है आज देखिए देव मंदिरों के अंदर हनुमान जी के मंदिर के अंदर आप मंगलवार और शरीवार को जाईए कितनी भीर आपको मिल र कर रहे हैं निश्चित रूप से या देश और दुनिया के लिए अच्छा संकेत है तो वह सिर्फ जल का तरपन करके भी अपने पित्रों के लिए तरपन की विधी पूरी कर सकता है और जहां तक कहा गया है कि दान पूर्ण का महत्व है तो जो छोटी से छोटी वस्तु भी दान की जाए तो वह हमारे पित्रों तक लगी और जहां तक यह बात आई थी कि श्राद्द पक्ष के दोरान खरीदी करना वर्जित माना गया था लेकिन पंडित राम चंद्र शर्मा जी के अल उल्टा देव और पित्र दोनों का आशिरवाद इस दोरान मिलता है तो यह जिस तरीकी की विधी विधान बताये गाया है तो इन सोलाश राद्दों में अपने तरपन अपने पित्रों को जरूर याद कीजिए और जिस तरीके से आचारी पंडित राम चंद्र शर्मा कि विधिया हम देख सकते हैं इन दोर में सामोई तरपन की विवस्था लगबग दस्तानों पर होती होगी जो आने वाले समय में और बढ़ने की उम्हीं जी बिलकुल जिस तरह से पंडेते राम चंद्र शर्मा वैदिक ने हमें बताया कि किस तरह से पित्रों को प्रसन किय आ जाना है कि क्या कुछ नियम रहते हैं पूरे दिन का सोला श्राद जो रहते हैं उनमें किस तरह से पूजा आतना की जाती है लेकिन इनके अलावा हम देखते हैं आए दिन किसी व्यक्ति के मूंसे सुनते हैं कि पित्र दोश किसी व्यक्ति के जीवन में लगा हुआ है इस पत्रिकां के अंदर है यदि पित्र दोश हो मात्र दोश हो ग्रहन दोश हो हूँ तो 16 निमित तर्पड करने का विशेस महत्व है वही यदि आप इन 16 तर्पड नहीं कर सकते हैं तो पित्रों के निमित नाराएड और नागबली जलाशयों के किनारे जैसे अभी आपने प्रिश्ट किया था उज्जेन में सिद्धवत इस प्रकार का इस्थेर है इस्थान है वहीं जो है नासिक ट्रम्ब केश्वर में भी ये पित्रदोष निवारन की विवस्ता की गई है पित्रदोष से आदमी जो है परेशान हो जाता है मांसी रूप से परशानियां बढ़ जाती है घरों में बेरोजगारों की जो है बाड़ा जाती है वहीं पर जो है घर में कलहा होती है राद दिन जो है अशांती होती है आदमी को नीद नहीं आती है मन अशांत रहता है इस प्रकार के जो क्रिया कलाब होते हैं वहां पित्रदोष का मात्रदोश का संखेत होता है यदि ऐसी इस्टिती घर में निर्मित हो तो निस्चित रूप से किसी योग जोतीशी को पत्रिका बता कर उसका निवारण जो है पित्रदोश का इन तिर थस्तनों पर करना चाहिए तो जिस रोशनी यह श्रादबक्ष के दोरान पित्रदोश का निवारण भी है और जिस तरीके से गुरुजी ने बताया सिद्धवट और त्रंबकेश्वर वस्थाने जहां पर पित्रदोश का निवारण की विदी विदान से पूजन किया जाता है तो वह जिनने अगर पित्रदोश है तो वह इस 16 राद्दो के दोरान उसका भी नि पर चर्चा करने के लिए बहुत बहुत धनेवाद तो यह थी हमारे समवाद्दाता प्रविंट सावन जी जिननों बताया कि पित्रदोश का हिंदू धर्म में विशेश महत्वाना गया है पित्रदोश में पित्रों का आशिरवाद प्राप्त करने के लिए पूजन किया ज सार पित्र पक्ष भादरपद मायज के शुक्लपक्ष की पुर्णीमा से शुरू होते हैं और यह अश्विन मास्थ की अमावस्या को इनका समापन होता पित्र पक्ष combined ये 16 दिन पुर्वजों के प्रती सच्ची श्रद्दा और आस्था व्यक्त करने के दिन होते हैं इन्हीं दिनों में एक अच्छी शुरुवात न केवल हमें सुख देती है बलकि पुर्वजों को भी शांती प्रदान करती है इसी तरह की तमाम जानकारियां लगाता है हम आप तक पहुंचाते रहेंगे फिलहल वक्त हो चला एक छोटी से बेखका आप देख देरिए डिज्याना निस